नमस्कार, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ लौकी चना दाल की बहुत ही सिंपल लेकिन बहुत ही स्वादिष्ट और हेल्दी सब्ज़ी। अगर बच्चे लौकी नहीं खाते तो आप इस तरीके से एक बार लौकी की सब्ज़ी चने की दाल के साथ बनाकर देखिएगा, उन्हें बहुत भाएगी। चलिए बनाना शुरू करते हैं लौकी चना दाल। यहाँ पर मैंने आधा कप ली है चना दाल। चना दाल को अच्छी तरह से धो लेंगे दो से तीन बार, जिससे कि उसके ऊपर कोई केमिकल पाउडर वगैरह लगा हो तो वो निकल जाए। धोने के बाद चना दाल को हम साफ़ पानी में भिगो कर रखेंगे पंद्रह से बीस मिनट के लिए। पंद्रह से बीस मिनट तक हम जब दाल को भिगो देते हैं तो दाल सॉफ्ट हो जाती है। ऐसा करने से सब्ज़ी हमारी जल्दी बन जाती है। तो पंद्रह से बीस मिनट यहाँ पर हो चुकी हैं और दाल साइज़ में डबल हो चुकी है। देखिए मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ, इतनी देर में ही दाल सॉफ्ट हो जाती है। ये देखिए, अब दाल को अच्छे से दो तीन बार और धो लेते हैं और धोने के बाद इसका पानी निकाल कर साइड में रखते हैं। यहाँ पर मैंने ली है आधा किलो लौकी। लौकी को सेंटर से काट कर देखते हैं, उसके अंदर सीड नहीं होने चाहिए, बिल्कुल कच्ची लौकी है, बहुत अच्छी इसकी सब्ज़ी बनेगी। इसे हम छील लेते हैं और आगे और पीछे का इसका डंठल हटा लेंगे इस तरीके से। और डंठल हटाने के बाद लौकी को थोड़ा सा कट करके देखिएगा, लौकी बिल्कुल भी कड़वी नहीं होनी चाहिए। आप कभी भी लौकी की सब्ज़ी, कोफ्ते कुछ भी बना रहे हैं, आप ज़रूर उसे काट कर खा कर देखें। लौकी कई बार कड़वी होती है तो सब्ज़ी हमारी फिर ख़राब हो जाती है। इस तरीके के चौकोर टुकड़ों में लौकी को काट लीजिए, थोड़ा सा मोटा साइज़ रखिएगा, क्योंकि अगर हम पतले टुकड़ों में लौकी काटेंगे तो वो बहुत जल्दी मैश हो जाती है और देखने में भी सब्ज़ी ज़्यादा अच्छी नहीं लगती। तो लौकी कट चुकी है, यहाँ पर हम इसे डाल देते हैं प्रेशर कुकर के अंदर, साथ ही इसके अंदर हम दाल भी ऐड करते हैं। आप लौकी ज़्यादा रख सकते हैं, दाल कम रख सकते हैं, या फिर दाल की क्वांटिटी ज़्यादा रख सकते हैं और लौकी कम रख सकते हैं। आपको जैसे अच्छा लगे आप वैसे इस सब्ज़ी को बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। आधा कप चने की दाल ली थी मैंने, तो उसी कप से नाप कर डेढ़ कप यहाँ पर पानी ऐड करा है। पानी इसके अंदर आप ज़्यादा ना डालें, देखिए मैं दिखा रही हूँ आपको, पानी सब्ज़ी के ऊपर नहीं तैर रहा है। तो क्योंकि पानी लौकी में से भी रिलीज़ होता है, हम पहले ही पानी ज़्यादा डाल देंगे तो सब्ज़ी अच्छी नहीं बनेगी, बहुत ज़्यादा पतली बन जाएगी। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दिया है, थोड़ा सा हल्दी पाउडर आधा चम्मच करीब डाला है हमने, और कुकर कर देते हैं बंद, यहाँ पर ढक्कन लगा देते हैं इसका, और इसमें लगवाएंगे दो से तीन सीटियाँ मीडियम आंच पर। उधर कुकर में सीटियाँ लग रही हैं तो इधर हमने एक कढ़ाई रखी है गैस पर और उसमें डाला है दो चम्मच तेल। मीडियम आंच रखेंगे, तेल गर्म हो जाने पर डालेंगे एक चम्मच जीरा, साथ ही दो पिंच हींग डाल दिया है और साथ ही दो बड़े साइज़ की प्याज ली हैं, उनको पतले टुकड़ों में काट कर डाल दिया है। अब यहाँ पर डालेंगे हम दो से तीन हरी मिर्च, इससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है सब्ज़ी में, हो तो ज़रूर ऐड कीजिएगा। आप इसके अंदर एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट भी डाल सकते हैं। गर्मियाँ बहुत ज़्यादा हैं तो मैं इसलिए लहसुन अदरक इसके अंदर नहीं ऐड कर रही हूँ।
प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुकी हैं, यहाँ पर डाले हैं दो चॉप करे हुए टमाटर और साथ ही डाल देते हैं आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक हम पहले भी सब्ज़ी में डाल चुके हैं तो यहाँ पर नमक हम उतना ही ऐड करेंगे जितना कि प्याज और टमाटर में जाएगा। दो मिनट इसको हम ढककर पकाएँगे जिससे कि अच्छी तरह से मसाला भुन जाए और तेल रिलीज़ हो जाए। मसाला हमारा अच्छी तरह से भुन चुका है। अब हमने खोला है यहाँ पर प्रेशर कुकर, क्योंकि गैस रिलीज़ हो चुकी है प्रेशर कुकर की। ये देखिए, दाल हमारी अच्छे से पक चुकी है और जो लौकी है वो भी अच्छे से बॉईल हो चुकी है। मैं आपको दाल को थोड़ा सा तोड़ कर दिखाती हूँ। अगर हम इसमें ज़्यादा सीटियाँ लगवाते हैं तो दाल इसके अंदर घुल जाती और सब्ज़ी हमारी देखने में और खाने में दोनों ही स्वाद बिगड़ जाते। तो हमने यहाँ पर प्रेशर कुकर खोलने के बाद सब्ज़ी को डाल देना है मसाले के अंदर। मसाले के अंदर इसे ऐड कर देते हैं और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। आप चाहें तो इस टाइम सब्ज़ी को अच्छे से मैश कर सकते हैं, जैसे कि मैं आपको कड़छी से कर कर दिखा रही हूँ इस तरीके से। लौकी चना दाल की सब्ज़ी को आप ज़्यादा मैश ना करें, ये थोड़ी सी दिखती हैं चने की दाल और साथ ही लौकी तो देखने में भी सब्ज़ी अच्छी लगती है। अब हम सब्ज़ी को दो से तीन मिनट मीडियम आंच पर उबाल लेंगे अच्छे से, जिससे कि फ्लेवर अच्छे से आ जाए लौकी और चने की दाल के अंदर मसालों का। आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर भी डाल दिया है हमने और हमारी सब्ज़ी दो मिनट के बाद बनकर खाने के लिए तैयार है। सब्ज़ी बहुत अच्छी बनती है ये, आप एक बार से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको लौकी चना दाल की ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। देखिए मैंने हल्का सा इसे मैश कर दिया है। कितनी अच्छी हमारी देखने में सब्ज़ी लग रही है, उससे भी ज़्यादा स्वादिष्ट खाने में लगती है। इसकी बहुत अच्छी खुशबू आ रही है घर में और सब्ज़ी हमारी यहाँ पर बिल्कुल कंप्लीट है बनकर। गैस कर देते हैं बंद। आप इस सब्ज़ी को रोटी के साथ, चावल के साथ, पराठे के साथ, किसी के भी साथ खाइए, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और बहुत हेल्दी भी होती है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मिलती हूँ आपसे ऐसी ही टेस्टी, हेल्दी और यूनिक रेसिपी के साथ। अपना खूब ख्याल रखिए। नमस्कार।